जयंतिराम अने सुवासने पहलू संतान दिक्री कल्यानी कोण जाने केमपन एनानी हती त्यार्थी शंकर भगवान नी भक्त बनी गई हती। एना पिता एना माटेज शिवलिंग लई आव्या हता अने मंदिर मां राख्यू हतू। दरेक मामबापने आशा होय के हवे एक दिक्रो जन्मे एटले परिवार पूर्ण कल्यानी दस वर्षनी थै त्यारे दिक्रो जन्मियों ए दिक्रो नानो हतो त्यार्थी घर ना मंदिर मां राखेला शिवलिंग पासेज रहेतो। ए त्या शिवलिंग पासे रमता रमता सुई जाए। एटले ज एनू नाम शिव राख्यू हतू। कल्यानी एना भाईनू बहुज ध्यान राखती। शिवना जन्मना थोड़ा समय माज खबर पड़ी के आ बाड़क तो मंद बुद्धी जन्मियू छे। परिवार मां सवने दुखतो थाय पन संतान ए संतान छे अने एने साचववू पडेज सुवासने पोताना दिक्रा माटे दुखतो थयू पन जयन्ती राम अने दिक्री कल्यानी संपूर्ण स्वस्थाता। कल्यानी कहती के तमे बे चिन्तान करो हूँ छूने। मारा भाईने साचविश अने हूज दिक्रानी जेन बधी फरच पूरी करिश। धीरे धीरे बधु सामान्य थवा मांडियू शिव थोडो मोटो थयो त्यारे एने मंद बुद्धीना बाढकोनी निशालमा मुक्यो। ए शाडा आमसाव नाना जुन्वानी मकानमा हती काका बापाना एकज परिवारना भायो चलावता हता। जग्या नानी पढ़ती पन शु करे। कल्यानी ने सवारनी स्कूल हती एकले शरुवात मा स्कूले थी आवी, जमीने भाई पासे एनी स्कूले जाय पछी ए सेट थाई गयो एकले सांजे बस सुधी लेवा जाये। जयनती राम भले मन मनावी का में लागी गया पन दुख तो थाई कारण के एम ने पोते आत्मब्रे इलेक्ट्रिकल साधनोंनी फैक्तरी नाखी हती अने ए गुनवत्ता मा मानता हता एटले प्रोडक्ट श्रेश्ट गुनवत्ता नी जहोई श्रेश्ट विविद प्रकार अने एम नी इच्छा हती के इश्वर एक दिक्रो आपी देतो ए मोटो थाए एने सरस आज लाइननू भणावू अने आ फेक्ट्रीनू बीजू युनिट नाखू एटले एम ने एम ना बंगला पासे थोड़ी मोटी जमीन पन लई राखे ली। अने एज शेड मा उत्पादन चालू राख्यूं। कल्यानिये कहिऊं पन खरू के हूं आ जमीन ने शू करिश। जयनती राम कहे भविश्यमा काम लागशे। जयनती राम पहले थी एटला दयाडू अने मानविय अभिगम वाड़ा हता के लाचार जरूर्यात वाड़ाने बहु मदद करे, कमाणी नो अमुक भाग दान धरम करे, हवे तो शिवने जे स्कूल मा मुकेलो त्यापन दान आपे। बधू सरस चालवा मांडियू कल्यानी ग्रेजुएट थाई गई अने हवे जयनती रामने थाईू के हवे दिक्री परणवा लायक थाई एटले कहिऊं के हवे तारा माटे छोक्रो जोवो पडशे त्यारे एने कहिऊं के ना पप्पा मारे लगन नथी करवा भाई तमें फेक्त्रिये जाव मा जोई ना शके अने पाचु भाई ने गमे त्यारे वाई आवे छे। कौन जुवे। ए लाड करवा पासे आवे जयंती राम लाड करेने आखो छलकाई जाए। के वो रुपाडो पण मंद बुद्धी अने बीमार एम थाए के शू थाशे। आज चिन्तामा एक रात्रे उंगमा जयंती रामनू हृद्य रोगना प्राण घातक हुंगलामा अवसान थय। दिक्री कल्यानी पप्पाने उठाडवा गई त्यारे खबर पड़ी। परिवार्नी शू हालत थाई हशे। विचारो पईसा थापन मुकी दीधा। हवे परिवार ने चिन्ता तो नहीं व्याज मा जीवाए। कल्यानी एनी मा अने भाईने साचवी बधु संभाळती मा कहती के आ बाजुवारी जमीन वेची नाक पईसा सारा आवशे। कल्यानी कहे शू जरूर छे। आटलू व्याज आवे छे। बीजा पईसा क्या नाक शू। ए दर्म्यान कल्यानी नो स्कूल समय नो मित्र जे परदेश भनवा गएलो ए पाचो आवयो अने बहुज मोटी कंपनी मा उँची पोस्ट अने उँचा पगारे नो क्रिये लाग्यो पछी कल्यानी ने मढवा आवयो। सांजे कल्यानी ए नि मा अने भाई बेठा हता त्यारे आवयो। मा सुवास्तो राजी थई गई अने कहिँ आवअव सुभाष क्यारे आवयो। केटलू रहवानू। सुभाश कहे हुँ कायम माटे आवी गयो, मारे हवे पाछा जवु न थी, मारा माता पिताने त्या आववु न थी एटले हुँ आवतो रहयो. मारा होवा छता ए लोको एकला रहे योग्य कहवाई, हुँ आवयो पछी मारा पिताये तमारा लोकोनी बधी वात करी. सुभाश कहेना हवे करिश एक कन्या नजर माचे यहाँ पाडे तो, एम कही एने कल्यानी सामे जोयू. बधा समझी गया, एक बीजा सामे जोयू कोई काई बोलियू नहीं. विधीना विधान होय एम जयंती रामना गया पछी भांगी पडेली अने दिक्राशिवनी चिन्तामा बीमार रहेती सुवासे एक सवारे जीव मुकी दीधो. हवे कल्यानी भांगी पड़ी अने एने एवो आघात लाग्यों के साचववी भारे पड़े. मंदबुद्धी भाई बधु समझतो पन ए रडता रडता एनी भाशामा कहे बहेन हूँछूने हवे विचारो ए आबोले पछी सवनी आखो भीनी थाए. सुभाश आवी गयो हतो एने बधु साचवी लिधू. कल्याणी ने थई गयू के हवे मारे भाई शिव माटेज जीववानू छे. दुखनू ओसर दहाडा एमबे महिनामा कल्याणी स्वस्थ थई. माना गया पछी शिवने वाई आववानू वधी गयेलू एनू शरीर पन उत्रवा मांडियू हतू. बहुद्ध्यान राखवू पड़े. एक रविवारे कल्याणी एना भाईने नास्तो करावती हती त्यारे सुभाश एना मातापिता साथे आव्यों. કલ્યાનીએ આવકાર્યા અને કહીં આપણે સાથે છા નાસ્તો કરીએ સુભાષ કહે નાસ્તો હું છું તું છા बना बधा बेठा च्हा नास्तो करता हता अने सुभाश नामा एक हिूं के बेटा कल्याणी हवे तु लगन करीले सुभाश नी पण इच्छा तारी साथेज छे कल्याणी कहे तमारी वात साची पण मारे हवे भाईनू ज जोवानू छे एनू शू थाए सुभाश ना पिता कहे जो बेटा आपनो बंगलो विशाळ छे लगन पची शिव साथे आवे आपनी साथेज आपने बधा एने साच्वशू तु एकली केटलू करिश अने बिजू तारे मात्र शिवने लईने आववानू छे अमारे तारा थापन ना कोई पईसा के आ बंगलो जमीन कईज नथी जोतू एनू तारे जे करवू होए तेकर अमारी पासे पुशकर पईसा छे सुभाश घणा लईने परदेश्थी आव्यो छे अने हवे एनो अही पगार पन सरस छे अने मारी आवक्तो छे ज कल्याणी ने समझावता दिवसो लाग्या पन मानी गई जारे सुभाशे कहिऊं के शिव जे शाडामा जाय छे त्या बाढको वधू जग्या नानी छे आपने एक काम करिये बंगला पासे नी जमीन एमने आपिये त्या स्कूल बनावे फंड भेगू करी आपशूं कल्याणी कहे मकान बनाववाना पैसा स्कूल जरूरी वस्तुओना पैसा के लोको पासे क्या छे फंड केटलू थाए एना करता आविचारते मुक्यों छे तो तने जो वांधो ना होय तो जे पैसा था पन मुक्या छे बधा ए बिल्डिंग बनाववामा आपी गईये बोल सुभाश अने एना पिता कहे वाह बहु सरस एमज करो। एना थोड़ा समय पछी सुभाशे कहिँ के मारू मानतो बंगलो वेची नाख अने एपैसा आमा नाख बधी सुविधाथी सज्ज आविद्याले थशे एमज थयू। मुख्य ट्रस्ती सुभाश कल्याणी पछी मूर संचालक भायो अने शाड़ा ने सरकारी मदद पन मली। शिवनू पुत्लू मुकायू अने शाड़ा शरू थई सवय एक वातना वखान कर्याके जमाई के एना मातापिताय कल्याणीनी पैत्रुक मिलकत पुणेना काम माटे उप्योग करवा कहिँू लई लेवानी कोई दानतना राखी नहीं तो करोडो हता। आ पची मुरुत मातापिता अने भाईना आशिर्वाद हशे के सुभाष कल्याणीनू जीवन सम्रुद्ध थईू। इश्वर कहे छे तमे कल्याण जरुरियात वाडानू करो तमारू कल्याण हुँ करिश अने साचूज छे तमे कोई निर्दोष लाचारनू सहेज भलू करो इश्वर बम्नू आपशे अने तमे जो कोई निर्दोषनू हीन्वोतो इश्वर बम्नू तमारू लई लेशे। कर दो